नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल कैश ने Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने लास्ट यानी कल जो एनालिसिस किया था कैसा टर्न आउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरीके का हो सकता है। तो देखिए, सबसे पहले अगर आप देखेंगे आज का दिन तो Nifty खासा वीक आज दिखाई दे रहा था, Nifty काफ़ी वीक दिखाई दे रहा था और BankNifty अपने आप को होल्ड करने की कोशिश कर रहा था। ठीक है, BankNifty एक पॉजिटिव अपने आप को थोड़ा पॉजिटिव बनाए रखने की कोशिश कर रहा था। लेकिन एक और चिंता का विषय यहाँ पर Nifty में ये दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ से ये जो चैनल मैंने बनाया है, ये चैनल मैंने बनाया है कि ये जो लोअर पॉइंट्स हैं इनको कनेक्ट करके और ये जो हायर पॉइंट्स हैं इनको कनेक्ट करके ये चैनल मैंने बनाया। तो अभी आगे फ्यूचर्स में हम फ्यूचर में हमें पता चलेगा, नॉट फ्यूचर्स में, हमें फ्यूचर में पता लगेगा कि ये चैनल किस तरीके से कितना सही है, कितना आ, काम कर रहा है, कितना काम नहीं कर रहा है। ठीक है, अब आ, अगर आप BankNifty देखेंगे तो BankNifty अपने आप को होल्ड करने की कोशिश, जो मैं दिखाना चाह रहा था वो Nifty में दिखाना चाह रहा था कि यहाँ पर अब ये negative price action hourly chart पर भी आपको थोड़ा ये नेगेटिव price action बनता हुआ यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, तो अब ये नेगेटिव price action यहाँ पर चूंकि बन गया है तो अब कल इसकी क्या है, एक्सपायरी भी है Nifty की। तो Nifty की एक्सपायरी के लिए मान लीजिए कि सबसे पहले तो मैं ये आपको दिखाता हूँ कि मार्केट ऑलमोस्ट आज जो लास्ट टिक मार्केट ने लगाया है वो अराउंड 21,500 का ही लगाया है। ठीक है, तो इस जोन में अगर मार्केट कहीं भी ओपन होता है, इस जोन में कहीं भी ओपन होता है, तो अगर लोअर लेवल्स के यानी 21,500 को क्रॉस करता है तो मार्केट में थोड़ा सा और सेलिंग प्रेशर आपको देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट फिर यहाँ अपसाइड पर जाएगा तो फिर ये मार्केट इस जोन, ये जो पूरा जोन है, जब तक मार्केट इस हाई के ऊपर यानी 21,600 के या 650 के ऊपर जब तक नहीं निकलेगा, सिक्स फिफ्टी से भी ऊपर मैं कहूँगा कि सिक्स सेवेंटी फाइव या six eighty, twenty one thousand seven hundred मोटा मतलब ऑलमोस्ट आप मान लीजिए, क्योंकि ये जो जोन है ना फिर ये नो ट्रेड जोन हो जाएगा। अभी नो ट्रेड जोन इसलिए भी हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर ये है स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंसेस दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर। ठीक है, क्योंकि यहाँ से सेलिंग आई है मार्केट में, तो जब तक मार्केट इस नेगेटिव price action को, नेगेटिव price action कैसा है, ये नेगेटिव price action है, इसको <clears throat> नेग्लेक्ट नहीं कर देता या फिर इसको गलत साबित नहीं कर देता। कैसे करेगा, जब ये इस तरह से ऊपर जाएगा। ठीक है, जब ये हाई मार्केट क्रॉस करेगा ये वाला, उस केस में मार्केट अपने इस नेगेटिव price action को यहाँ पर गलत साबित करेगा, तब मार्केट में आपको थोड़ा अपसाइड पर मूवमेंट आता हुआ दिखाई दे सकता है, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मुश्किल है। ठीक है, तो किसी भी कंडीशन में अगर मार्केट में कोई बड़ा गैप अप या तो या अगर मार्केट में कोई गैप डाउन खुल जाता है तो भी एक नेगेटिव साइन रहेगा मार्केट के लिए। गैप अप अगर मार्केट खुल जाता है तो भी ये नो ट्रेडिंग जोन में ही रहेगा जब तक कि मार्केट इस हाई के ऊपर या इस लो के नीचे नहीं चला जाता। ट्वेंटी अब हाई के ऊपर जाना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है मुझे, क्योंकि twenty one thousand six hundred और सेवन हंड्रेड दोनों में ही स्ट्रॉन्ग Open Interest खड़ा हुआ है अभी। ठीक है, तो कल के दिन एक्सपायरी है तो हाईली डाउट कि ऐसा कुछ हो। हाँ, ये हो सकता है अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाए, ठीक है, और यहीं पर अपना समय बिताता रहे और फिर अगर हाई क्रॉस कर रहा है इन दी सेकेंड हाफ के टाइम पर, तब मार्केट में एक अपसाइड मूव आपको आता हुआ ज़रूर दिखाई दे सकता है, ठीक है। BANKNIFTY अगर देखते हैं तो BANKNIFTY अपने आप को अच्छे से होल्ड कर रहा था आज काफ़ी। जो कल NIFTY की स्थिति थी, कल NIFTY जिस तरीके से अपने आप को हायर लेवल्स पे जाकर NIFTY ने क्लोज दिया, वैसे ही BANKNIFTY ने आज हायर लेवल्स पे अपने आप को क्लोज दिया है। तो BANKNIFTY एक ठीक ऐसा दिखाई दे रहा है कि यहाँ से एक अपसाइड मूव BANKNIFTY में आना चाहिए, seeing the price basically chart अगर चार्ट अगर देखें तो उसमें ये समझ में आ रहा है, ठीक है। आ, लेकिन प्रॉब्लम यही है कि जब तक कि आ, बड़ा साइकोलॉजिकल लेवल पार नहीं BANKNIFTY कर लेता है, तब तक हम कॉन्फिडेंस से यहाँ पर बाय भी नहीं कर पाएंगे। हाँ, अगर हमें आ, ये देखिए, क्योंकि अगर आप आर्ली चार्ट पर देखेंगे तो यहाँ से BANKNIFTY ने एक ब्रेकआउट दिया था, ठीक है, यहाँ से BANKNIFTY ने ब्रेकआउट दिया, ये एक नेगेटिव price action यहाँ पर बना दिया, ठीक है। तो एक स्ट्रॉन्ग, जब तक एक पॉजिटिव price action इस तरीके का नहीं बनेगा BANKNIFTY में, तब तक यहाँ पर कंफर्टेबली हम बाय नहीं कर पाएंगे। तो 48,000 तो सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट लेवल हो ही जाता है, इसके बाद ही आपको मार्केट में कोई भी मूव आता हुआ दिखाई देगा, उससे पहले नहीं आएगा। लेकिन अगर फिर से मार्केट यही इस 47,500 का जो लेवल है, फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड, ये जो आज का स्विंग है फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड को फिर से मार्केट लो लेवल क्रॉस करता है, तो फिर से यहाँ पर आपको सेलिंग आती हुई BANKNIFTY में भी दिखाई दे सकती है, ठीक है। क्योंकि BANKNIFTY में जो भी Open Interest है तो उसमें ये तो समझ में आ रहा है कि forty eight thousand strong resistance है और forty seven five hundred strong support है। तो अगर ये लो क्रॉस कर, करेगा यहाँ से, तो फिर ये 500 वाले जो लोग हैं ये भी यहाँ से निकलना शुरू होंगे और तब मार्केट में एक आपको मूव आता हुआ ज़रूर दिखाई दे सकता है। अब आपको दिमाग में एक क्वेश्चन ज़रूर आना चाहिए अभी, वो ये आना चाहिए, क्योंकि जैसा आप, आपके दिमाग में आना चाहिए कि ये जो आपने जब, जब इस टाइम पे बोला था आपने ट्वेंटी वन सिक्स हंड्रेड या सेवन हंड्रेड, इस टाइम पे तो आपने नहीं ये चीज़ बोली कि अगर ऊपर निकलेगा तो एक अच्छा मूव आपको आता हुआ दिखाई देगा NIFTY में, ठीक है। NIFTY में भी तो आप ये कह सकते थे, <clears throat> NIFTY में भी तो आप कह सकते थे जब ट्वेंटी वन सिक्स हंड्रेड ऊपर ये निकलेगा तब एक आपको यहाँ पर एक अच्छा मूव आता हुआ दिखाई देगा। देखिए प्रॉब्लम, मतलब अब ये मैंने क्यों नहीं कहा वो आप समझिए, बिकॉज जो रीसेंट ट्रेंड है, जो अभी रिसेंटली 4-5 दिन का जो ट्रेंड है, वो ट्रेंड अभी थोड़ा नेगेटिव है, ठीक है। तो निचले स्तर पर मार्केट क्या करेगा ना कि जो अब जो पार्टी, जब भी ये जो पार्टी यहाँ पर ये जो है फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड वाले जो पुट्स हैं, ये जैसे ही मार्केट में फिर से इसको लो को क्रॉस होते हुए देखेंगे ना, तो फिर ये एग्जिट बहुत जल्दी मारेंगे। अब जल्दी इसलिए मारेंगे क्योंकि इनको ये चीज़ पता है कि सॉरी BANKNIFTY की बात हो रही थी ना, सॉरी। अब ये जैसे ये लो क्रॉस करेगा ना तो इनको ये चीज़ पता है कि रीसेंट ट्रेंड में सेलिंग ही हुआ है और फिर से ये पुल बैक होकर मार्केट इस तरीके से मूव कर सकता है, ठीक है। लेकिन 48,000 वाले इतनी जल्दी से एग्जिट नहीं करेंगे क्योंकि उन्हें पता है कि जब भी मार्केट नीचे आएगा ना तो अगर ऊपर भी जाएगा तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेगा, पहले नीचे आएगा, फिर अपसाइड पर मूव कर सकता है, फिर अपसाइड पर मूव आपको देखने को मिल सकता है। उससे पहले कोई भी आपको बड़ा मूव अपसाइड पर देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है।
तो बेसिकली ये लॉजिक था जिसकी वजह से मैंने आपको यहाँ पर वो चीज़ नहीं बोली जो मैंने आपको BANKNIFTY केस में यहाँ के लिए बोली है, ठीक है। एफ आई डेटा अगर आप देखते हैं तो ये समझ में आता है कि, अ, जो एफ आई आईज़ हैं वो, अ, मतलब ऑलमोस्ट मिक्स्ड एक्टिविटी है एफ आई आईज़ की, तो, अ, फ्यूचर्स में बेरिश हैं, इंडेक्स ऑप्शंस में बुलिश हैं, तो थोड़ा सा मिक्स्ड एक्टिविटी दिखाई दे रही है। प्रोज हालांकि बुलिश दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो फ्यूचर्स ऑप्शन अगर मैं देख, अ, मतलब ये फ्यूचर ऑप्शन चार्ट पर जाता हूँ तो यहाँ पर समझ में आता है कॉल्स भी बेचे गए हैं, पुट्स भी बेचे गए हैं, ठीक है, अ, फ्यूचर्स भी यहाँ पर बेचे गए। तो बेसिकली अगर आप ऑप्शन चार्ट देखोगे तो ऑप्शन चार्ट में तो दोनों ही घटते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पर कोई कंक्लूसिव एक्टिविटी निकाल नहीं सकते आप, ठीक है। फ्यूचर्स चार्ट एक थोड़ा सा आपको, अ, नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है, तो ये मे बी एक अर्ली साइन हो सकता है कि यहाँ से मार्केट थोड़ा सा, अ, अ, डाउन साइड पर मूव कर सकता है, बिकॉज अब, अ, क्योंकि NIFTY में भी एक बेरिश price action आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है बेस, अ, और वो भी हाई, अ, मतलब अर्ली चार्ट पर आपको एक बेरिश price action यहाँ पर बनता हुआ, ये एक ब्रेकआउट, ये ब्रेकआउट दिया मार्केट ने, फेल हुआ, यहाँ से रीटेस्ट हो गई, ये एक price action यहाँ पर बनाया मार्केट ने, ठीक है, फिर यहाँ पर रीटेस्ट करके मार्केट फिर से नीचे जा रहा, तो ये एक अर्ली साइन मार्केट में आपको देखने को मिल सकता है। तो अगर मार्केट 21,500 के नीचे मूव करता है तो आपको मार्केट में थोड़ा और एग्रेसिव सेलिंग में भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। और, अ, बेसिकली थोड़ा सा अब मार्केट बेंड होता हुआ दिखाई दे रहा है। रिसेंटली आपको जब से मार्केट में कोई भी बुलिश एक्टिविटी हुई है तब, तब से आपको ऐसा नहीं दिखाई दे रहा होगा कि, अ, जहां पर मार्केट ने क्या है कि आपको नेगेटिव, जहां पे देखिए यहाँ से मार्केट अपसाइड पे गया, यहाँ पे आपको मार्केट नीचे आया लेकिन फिर ऊपर चला गया, ठीक है। जब भी मार्केट में सेलिंग आई हुई आई है आपको पिछले टाइम पे, जब से मार्केट में बुलिश रन चालू हुआ है तब से आपको ऐसा price action नहीं दिखाई दिया होगा। अभी रिसेंटली मार्केट में ये जो सेलिंग आई थी, मार्केट में ये जो सेलिंग आई थी उसके बाद भी कोई फॉलोअप नहीं था, मार्केट ने इसके ऊपर ब्रेक दे दिया था, लेकिन यहाँ पर कुछ अलग होता हुआ दिखाई दे रहा है कि मार्केट, अ, कंसोलिडेट करके ब्रेकआउट देने की कोशिश करी, नीचे आया, अपसाइड पर रीटेस्ट भी किया, फिर से वापस नीचे आया, तो एक नेगेटिव price action यहाँ पर बन रहा है जो कि मार्केट में आपको, अ, थोड़ा सा यहाँ पर, अ, थोड़ा सा यहाँ पर चिंता का विषय है अभी, अ, मार्केट के लिए। अब यहाँ पर मैं, अ, dollar देखता हूँ तो कोई भी यहाँ पर सिग्निफिकेंट, अ, मूव यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है, मिडिल में है अभी भी, और यहाँ पर कोई भी किसी भी तरह का आप डायरेक्शन नहीं प्लान कर सकते हो, लेकिन हाँ नॉन डायरेक्शन अगर आप करना चाहो तो ज़रूर यहाँ पर प्लान हो सकता है। तो दोस्तों ये था मेरा NIFTY, BANKNIFTY और dollar का एनालिसिस। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, Sensibull के हिंदी चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए, and have a safe and happy trading Sensibull. Bye bye.